सबसे पहले तो देखिए बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन पहला सवाल यही कि इतना बड़ा हादसा हो गया, इतने लोगों की जान चली गई और उन लोगों की जान जो बाबा को अपना भगवान तक मानते थे, बाबा को सामने आने में इतना वक्त लग गया, दुख जताने में चार दिन आखिर क्यों लग गए?
आप अपडेट करिए अपनी जानकारी। जब उन्होंने मुझे एंगेज किया तभी मैसेज आपके पास हस्ताक्षर किया हुआ है, डली साइन बाई नारायण साकार हरि।
सामने आने की बात कर रही हूं मैं, एपी सिंह जी।
उन्होंने शोक संतप्त परिवार के जी, वो सामने आना नहीं होता है, पत्र सामने आना नहीं होता।
हम्म।
मैं तीन दिन से अलीगढ़, एटा, मैनपुरी, सिकंदरा राऊ, हाथरस इंजर्ड से मिल रहा हूं, जो कि आई विटनेस है, मृतकों के परिवार से मिल रहा हूं, मृतकों के परिवार को सांत्वना दे रहा हूं। तन मन धन से जो कमेटियां जिलों की ड्यूटी लगाई गई है वो लगातार काम कर रही हैं और नारायण साकार हरि ने सबको जिम्मेदारी दी है कि कोई भी जिले स्तर की जो कमेटी है अपने जिले के मृतकों के परिवार की ताउम्र तन मन धन से सेवा करेगा। इंजर्ड जो है जब तक ठीक नहीं होता उसके लिए तन मन धन से लगेंगे। परमानेंट डिसेबिलिटी किसी को हुई है उसके लिए पूरी लाइफ जब तक वो ठीक नहीं होता है और उसके जीवन में करेंगे। ये किया है, जो भी हुआ है हुआ है, लेकिन आप इसकी भी मांग करिए कि उस मानव मंगल मिलन सद्भावना समागम में, उस आयोजन में, उस सत्संग में जो एंटी सोशल एलिमेंट्स थे जिन्होंने इस तरह का गलत किया, उनके आइडेंटिफाई करे, जांच एजेंसी अपनी दिशा को उस तरफ मोड़े जिस तरफ माननीय उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री महाराज जी ने भी कहा साजिश है, साजिश थी, वो साजिश पर्दाफाश होनी चाहिए। केवल इससे नहीं काम चलेगा। हमने अपने सेवादार मधुकर को एफआईआर में पहला नाम होने की वजह से कल हॉस्पिटलाइज था, वो जैसे स्टेबल हुआ हमने उसको सामने पेश कर दिया पुलिस और एसआईटी के सामने कि आप ले जाइए और जो जांच करनी है पता करना है वो करिए।
ठीक है,
हमने उसे पेश कर दिया। जैसे वो स्टेबल हुआ, हार्ट पेशेंट इंजीनियर, वो मैंने अपना फर्ज निभा दिया। मैंने देश की मीडिया से, पुलिस से, एसटीएफ से, एसआईटी से वादा किया था कि मैं कहीं मधुकर की एंटीसिपेटरी बेल, कहीं भी arresting stay honourable high court, supreme court, trial court नहीं लगाऊंगा। मेरा दोष क्या है? मैं सेवादार हूं, आयोजन मंडल में था, तो मैं अपने ही लोग तो मरे हैं। देखिए आप वरिष्ठ पत्रकार हैं, मरने वाले कौन हैं? हमारे अपने, हम ही व्यवस्था करने वाले, हम ही ने दारी, दरी कालीन पंडाल लगाया, हम ही ने जल व्यवस्था, बिजली व्यवस्था हमने किया है, हमने किया।
वही तो सवाल उठ रहा है ना, सवाल इसीलिए उठ रहा है। ठीक है एपी सिंह जी, एक सेकेंड, आपने कहा कि खुद मुख्यमंत्री इसका जिक्र कर चुके हैं कि साजिश है, जाहिर है, और आपने ये भी कहा कि अपने हैं मरने वाले। बाबा आप कह रहे हैं कि वो दुखी हैं, वो परेशान हैं, उन्हें इस बात का दुख है कि उनके भक्त जो हैं, जो यहाँ पर आए थे उन्हें सुनने के लिए, वो इस हादसे का शिकार हो गए। लेकिन सवाल तो फिर ये भी उठता है ना कि जब वाकई इतना दर्द, इतना दुख बाबा को है, तो पीड़ित परिवार जो इस वक्त बेहद परेशान है, उनसे मिलने के लिए नहीं पहुंचे, उनसे कोई संवेदना अभी तक नहीं जताई है, सिर्फ एक वीडियो जारी कर देना, या आप जिस तरीके से कह रहे हैं कि उन्होंने मैसेज अपना पहले ही दे दिया था, ये काफी है क्या?
इतने लोगों की जान चली गई।
देखिए देखिए मैडम, आप बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, एबीपी चैनल पूरी दुनिया में देखा जाता है, ठीक है। मैं भी 26 वर्षों से सुप्रीम कोर्ट में वकालत करता हूं। क्या जहां जहां जाएंगे वहां अति अधिक क्राउड नहीं इकट्ठा होगा? क्या जो उनके देश के करोड़ों फॉलोअर्स हैं, क्या उनसे मिलने अगर मैं आश्रम बता दूं या मिलने का प्रोग्राम दे दूं, क्या आप जन सैलाब को रोक पाएंगी? क्या श्रद्धा आस्था पर कोई ताला लगा पाया है? क्या हमें लॉ अबाइडिंग सिटीजन नहीं बनना चाहिए? क्या हमें कानून में विश्वास नहीं करना चाहिए? स्थितियों को हमें समझना है। ये अधिक संख्या का ही तो आरोप लगाया गया हम पे कि अस्सी हजार की परमिशन थी, संख्या अधिक आ गई, यही तो बताया रहा है जांच एजेंसियां भी। तो उस संख्या को हम कैसे रोक पाएंगे? आप समझिए मेरी मजबूरी। वो कोई दान पात्र चढ़ावा डोनेशन रसीद नहीं लेते हैं, उनके पास कोई सोशल साइट्स के लोग चैनल चला लेते हैं। अभी अभी सवा डेढ़ साल हुए सीमा सचिन मीना आई, यूट्यूब चैनल से सिल्वर बटन, डायमंड बटन, इतने बटन आ गए। नारायण साकार हरि का कोई यूट्यूब चैनल नहीं, सोशल साइट्स नहीं, Facebook, face, Instagram, Twitter, LinkedIn कुछ नहीं है। वो इन सबसे दूर हैं। कभी मीडिया में इंटरव्यू नहीं दिया, कभी किसी चैनल पर नहीं बैठे। आप तो वरिष्ठ पत्रकार हैं, एबीपी ने कभी क्या प्रधानमंत्री जी, राष्ट्रपति से लेकर ग्राम प्रधान तक के इंटरव्यू लिए, क्या कभी नारायण साकार हरि का एबीपी इंटरव्यू कभी देखा गया? आप तो बहुत बड़े न्यूज चैनल के हेड हैं।
एपी सिंह जी, आपने उपद्रवियों का जिक्र किया,
नहीं, वो इस सबसे दूर रहते हैं जो मोबाइल फोन नहीं रखते।
ठीक है, इस पर इस।